जय हिंद दोस्तों, हमारी तरफ से आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि जो Prescription यानी कि पर्ची होती है उसमें लिखे हुए टर्म का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है हमारा term BP means blood pressure, इसके बाद है B S F means blood sugar fasting and इसके बाद है U S G means ultrasound and sonography के लिए ये जो है टर्म डिनोट किया जाता है Prescription में। और इसके बाद है C S R means chest x-ray, ये जो है इस सी एक्स के टर्म में जो है कहीं कहीं जो है हमको मिल जाता है लिखा। एंड इसके बाद है टी मीन्स टेम्परेचर, जो कि कहीं कहीं जो है Prescription में टी पी भी लिखा रहता है। एंड इसके बाद है R R means pulse rate and इसके बाद है बी आई डी या B D means two time day में दिन में दो बार जो है दवा के लिए जो है ये जो है बी आई डी Prescription जो है टर्म लिखा रहता है। एंड इसके बाद हमारा है टी आई डी या T D S means three time a day में दिन में जो है तीन बार जो है दवा लेनी रहती है, तो जो है ये टर्म जो है लिखा रहता है। एंड इसके बाद हमारा है O D means once in day mean दिन में एक बार दवा लेने के लिए ओ डी जो है टर्म Prescription लिखा रहता है। एंड इसके बाद हमारा Q I D means four time a day में दिन में चार बार दवा खाने के लिए ये क्यू आई डी टर्म जो है लिखा रहता है। देन इसके बाद हमारा है Q D means ever day means प्रतिदिन हमको यह दवा लेनी रहती है, उस केस में जो है क्यू डी जो है ये नोट किया जाता है हमें जो टर्म जो है Prescription में। देन इसके बाद हमारा है S O S means if needed means जैसे कि हमको जो है बुखार जुकाम हो जाता है उस केस में हम जो है पैरासीटामोल जो है ले लेते हैं, ये जो है एस ओ का टर्म जो है रखा जाता है। एंड इसके बाद हमारा है S H S A R B T means before sleep means सोने से पहले दवा लेने के लिए, के लिए ये जो है संकेत जो है मतलब एच एस जो है बी टी जो है लिखा रहता है। इसके बाद हमारा है O P D means out patient department means जब पेशेंट जो है दवा लेने लिया जाता है तो उस केस में जो है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट में जो है ओ पी डी में जो है उसको जांच की जाती है, दवा दी जाती है। देन इसके बाद हमारा है I P D means in patient department means जिस पेशेंट की जो है दवा वहाँ चल रहती है या वहाँ जो है एडमिट एडमिट रहता है अस्पताल में हॉस्पिटल में, तो उस केस में जो है उसको जो है इन पेशेंट डिपार्टमेंट बोला जाता है। इसके बाद है O oblique means on examination, इसमें इस केस में जो है डॉक्टर देख के जो है लिखता है कि हाँ पेशेंट को ये दिक्कत है, वो जो देखता है और जो पेशेंट बोलता है इस हिसाब जो है वो उसमें जो है Prescription में लिखता है, वो होता है ऑन एग्जामिनेशन। इसके बाद हमारा है डी एक्स मीन्स डायग्नोसिस एंड इसके बाद हमारा एच एस मीन्स हिस्ट्री रहती है एंड एस एक्स मीन्स जो है सिम्टम्स क्या है वो लिख रहते हैं। एंड इसके बाद हमारा है सी मीन्स बीच, जैसे कि किसी को जो है बुखार भी है और जो है उसको वोमिटिंग हो रही है, उस केस में जो है फीवर एंड ऑब्लिक करके जो है वोमिटिंग विथ लगा के जो है लिखा जाता है। देन इसके बाद हमारा है S oblique S means sign and symptom, ये जो है लिखे जाते हैं Prescription में। एंड इसके बाद हमारा है V S means vital sign and इसके बाद हमारा है C A P means capsule होता है एंड टी आई बी ये जो पर्चे लिखा जाता है इसका मतलब टेबलेट होता है। Then S Y P means होता है सिरप होता है and I N J means जो है होता है इंजेक्शन। एंड इसके बाद हमारा है आई वी मीन्स इंट्रावेनस, ये जो है इंजेक्शन जो रूट होता है। देन इसका हमारा होता है I M means intramuscular injection. तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो यूजफुल लगा हो तो कृपया लाइक शेयर कमेंट और चैनल सब्सक्राइब करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड।